Hello friends, welcome to our YouTube channel, Super Challenger आज की वीडियो बहुत ही Interesting होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम एक Question का Answer जानने की कुछिस करेंगे और Question बड़ा ही Interesting है Question यह है कि क्या कोई भी Player Plan में से ही या Land करने के तुरंट बाद Ind Circle मतलब की Last June का पता कर सकता है अगर आप इस question का answer जानना चाहते हैं तो complete video के देखिए मैंने इस question के उपर बहुत सारे research करें Google के उपर Wikipedia पढ़ा prepare app के अंदर से बहुत सारे information निकालें तब जाकर मुझे एक बात का पता चला कि prepare बस एक ही ऐसा device देता है zone से related जिसका आप use करके next zone का पता कर सकते हैं मतलब कि अगर आप उस device का use कर रहे हैं तो आप next zone का पता कर सकते हैं और क्या पता कर सकते हैं वो आप खुद पढ़ लिजिए यहाँ पे साफ साफ सब्दों में दिखा हुआ है कि this device is used to reveal the next safe zone and the current air drops on the map मतलब साफ है कि जिस समय आप उस device का use कर रहे हैं उसके बाद वाला safe zone कहाँ appear होने वाला है वो यह device exact information दे सकता है और उस समय तक से किस किस location पे air drops आ रखे हैं उसका यह exact information दे सकता है इस device का use करना बहुत simple है आप इस device के पास जाएए उसके पाद यूज का option उसके बाद आप map खोल करके सीधे सीधी देख लीजिए कि कहां कहां पे zone और drops एपियर हो रहे हैं वो simply दिखा देगा और एक बात मैंने इसके पहले बहुत सारे ऐसे YouTube का वीडियो देखाया YouTube पर देखाया यूटूबर बड़े यूटूबर इस पे वीडियो बना चुके हैं जिसमें वो ये बात का दवा करते हैं कि उनलोग plane का line जो होता है वो देखकर ही बता सकते हैं कि इंड सर्किल कहां बनने वाला है भाई ये कोई मजाक थोड़े नहीं है मतलब ऐसा किसी भी बात को free fire courage करता है सीधे deny करता है ऐसा वो कोई भी device नहीं था जिसका use करके आप इंड सर्किल का prediction कर सके हाँ वो अपने अनुवाव के अनुसार मतलब experience का अनुसार अगर वो predict कर रहे हो तो उसका कोई बात नहीं इसके पहले मैंने observatory में बहुत सारे information tool का यूज किया था तो मैं सीधे वाइक लेता हूँ और observatory आयाता हूँ क्योंकि आपको मैं दिखा सकूं live की कैसे ये work करता है और इस फरकार से मुझे यहाँ पर information tool device मील जाता है तो आप simply यूज करने के लिए इसके पास जाएए मैं जाता हूँ यूज वाला option जो है एक्टिवेट होता है उस पर click किजिए click करने के बाद 2 से 3 सेकेंड का यह समय लेगा उसके बाद map open करिए map open करते ही आपको इस तरीके से safe zone appear हो जाएगा जब मैं यूज कर रहा हूँ इस समय तक से कोई airdrop नहीं आ रखा है इसलिए वो airdrop का location नहीं बता रहा अगर कोई भी airdrop आ रखा होता तो वो उसका भी information दे देता हमें तो simply जिस question के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ कि क्या कोई भी player plane में से या land करते के तुरंत बाद ind circle का पता कर सकता है उसका answer है सीधे सीधी no वो नहीं पता कर सकता है वो next region का पता कर सकता है अगर वो ind circle के पहले वो device यूज़ कर ले तब वो ind circle का पता कर सकता है तो इस वरकार से अगर information आपको अच्छा लगा हो तो आप video को like करिए चैनल को